Welcome to Shreeji food. मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम गर्मियों के दिनों में एकदम आसान तरीके से Dhaba Style Aloo bhuna masala की सब्जी किस तरह से बनानी है वो देखेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले एक कटोरी में तीन से चार चम्मच जितना मीडियम खट्टा दही डालें, फिर आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच या स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच Garam masala, आधा चम्मच Punjabi masala या फिर किचन किंग मसाला डालें और अब इसे मिक्स कर ले। फिर दो चम्मच जितना पानी डालकर इस तरह से उसकी पेस्ट बना ले। अब कोई हैवी बॉटम की कढ़ाई ले ले और उसमें तीन से चार चम्मच जितना तेल गरम करने के लिए रखे। तेल जब गरम हो जाए फिर इसमें थोड़ा जीरा डाले और गैस की आंच धीमी करके इसमें एक सूखी लाल मिर्च डालेंगे। फिर एक से दो कटी हुई हरी मिर्च डालें। अगर आप प्याज खाते हैं तो एक मीडियम साइज का प्याज भी इसमें चॉप करके डाल सकते हैं। जो दही और मसाले की पेस्ट हमने बनाई है वो इसमें डालेंगे और फिर इसे एक मिनट तक पका लेंगे। एक मिनट के बाद इसमें एक मीडियम साइज के टमाटर की प्यूरी डालें। आप चाहे तो टमाटर को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। अब इन दोनों चीज़ों को हमें ढककर दो मिनट तक या फिर इसमें से तेल अलग हो तब तक पकाना है। दो मिनट के बाद जब आप देखोगे तो ग्रेवी में से इस तरह से तेल अलग होता हुआ दिखेगा। तो अब गैस की आंच धीमी कर दे और इसमें थोड़ा Kasoori methi का पाउडर डाले। अब इसे खुला ही थोड़ी देर पकने देना है, तब तक हम सब्जी की दूसरी प्रोसेस कर लेंगे। तो उसके लिए एक फ्राई पैन में दो चम्मच जितना तेल गरम करने के लिए रखें। तेल जब गरम हो जाए तब उसमें एक मीडियम साइज का Capsicum इस तरह से पतला लंबा कट करके डालेंगे और इसे हाई फ्लेम पर थोड़ा सौते कर लेंगे। इसी के साथ दो कटी हुई हरी मिर्च डालें। हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपनी पसंद अनुसार कम ज्यादा कर सकते हैं। Capsicum और हरी मिर्च थोड़ा भुन जाए उसके बाद इसमें ढाई सौ ग्राम उबले हुए आलू को हम मीडियम साइज के टुकड़ों में कट करके इसमें ऐड करेंगे और फिर इसे इसके साथ अच्छी तरह से मिक्स करके इसमें चुटकी भर नमक, चुटकी भर चाट मसाला और थोड़े चिली फ्लेक्स डालेंगे। अब इसे हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक भून लेना है। इस तरह से Capsicum और आलू को भून के सब्जी में ऐड करने से सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है।
तो Capsicum और आलू अच्छी तरह से भून गया है। जो ग्रेवी हमने कुक होने के लिए रखी थी, वो भी अच्छी तरह से कुक हो गई है। तो भुने हुए आलू और Capsicum इसमें डाल देंगे। यहाँ पर मैंने ग्रेवी में हाइब्रिड टमाटर डाला है। अगर आप देसी टमाटर यूज़ करते हैं तो इसमें आपको थोड़ी चीनी ऐड कर देनी है, क्योंकि देसी टमाटर थोड़े खट्टे होते हैं। जो कटोरी में हमने दही और मसाला मिक्स किया था, उसी में एक से दो चम्मच जितना पानी डालकर पानी इसमें डाल दे। ये जो सब्ज़ी होती है, वो ज़्यादा सूखी भी नहीं और एकदम ग्रेवी वाली भी नहीं, वैसी होती है तो इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अभी जो मेज़रमेंट लिया, उससे आप दो लोगों को सर्व कर सको, उतनी सब्ज़ी बनकर रेडी होती है। तो अब ये सब्ज़ी अच्छी तरह से कुक हो गई है। आखिर में इसमें थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डाले और गैस बंद कर दे। बनाई हुई सब्ज़ी को आप रोटी, पराठा, नान, पूरी या जीरा राइस किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। तो आप भी इस तरह से टेस्टी और मसालेदार Dhaba Style Aloo bhuna masala की सब्ज़ी बनाकर ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।